Welcome my YouTube channel byasnarayan mishra। हम डिस्कस कर रहे हैं class twelfth NCERT math exercise 7.4 integral का क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसके पहले के जो वीडियो हैं वो हमारे YouTube चैनल में अपलोड है, आप वहां से देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है x square upon one minus x to the power six को हमें इंटीग्रेट करना है। तो इंटीग्रेशन में अरेंजमेंट किया जाता है, इस तरह से अरेंजमेंट किया जाता है कि जो आपके पास प्रॉपर फार्मूला है उस फार्मूले के अकॉर्डिंग क्वेश्चन सेट हो जाए। तो अभी x square upon one minus x to the power six ये एक प्रॉपर फार्मूला में सेट नहीं है। तो हम क्या करेंगे, यदि हम x cube equal to t ले लें तो एक्स क्यूब का जो डिफ्रेंशिएशन है वो three x square d x equal to d t हो जाएगा। यहाँ से x square d x equal to हो जाएगा डी टी अपान थ्री, क्योंकि ये थ्री जो है इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा। अब ये एक्स स्क्वायर डी एक्स की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपान थ्री और एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह डी टी, और क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स की पावर सिक्स, तो x cube equal to t लिया है तो एक्स की पावर सिक्स लिखा, इसलिए ये हो जाएगा टी स्क्वायर, ये हो गया वन माइनस टी स्क्वायर। अब इसमें हम इसका, अब ये प्रॉपर फार्मूला बन गया जो एक प्रॉपर फार्मूला होता है। तो अगर हम देखें फार्मूले में तो one upon one minus x square का फार्मूला होता है one upon two log one plus x upon one minus x. तो यहाँ हो जाएगा one upon three one upon two into one log one plus t, चूँकि यहाँ टी लिखा है तो one plus t upon one minus t हो गया, ये प्रॉपर फार्मूले में फिट हो गया। अब टी की वैल्यू हमने कितना लिया है यहाँ से आप देख सकते हैं एक्स क्यूब लिया है, टी की वैल्यू को पुट करेंगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा, t equal to x cube put किए तो। अब देखेंगे question number seven. Question number seven में ये क्वेश्चन नंबर सेवन दिया हुआ है, इसको हम दो पार्ट में अलग-अलग लिख लेंगे। एक में लिखा हमने a x upon root x square minus one और एक में हमने अलग से लिख लिया one upon root x square minus one. अब ये वाला जो पार्ट है ये प्रॉपर फार्मूले के अकॉर्डिंग है, लेकिन ये वाला पार्ट जो है फर्स्ट पार्ट ये प्रॉपर फार्मूले के अकॉर्डिंग नहीं है। तो इसमें हम x square minus one equal to t लेंगे तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स वन का जीरो तो टू एक्स डी एक्स, तो यहाँ से एक्स डी एक्स हो जाएगा डी टी अपान टू। तो ये एक्स डी एक्स की जगह डी टी अपान टू लिख दिया गया और एक्स स्क्वायर माइनस वन की जगह टी तो वन अपान रूट टी हो गया। फिर चूंकि हमने जैसा बताया कि one upon one minus x square ये प्रॉपर फार्मूले में है तो इसका फार्मूला हो जाएगा log x plus root x square minus one.
अब रूट टू टी को हम लिख सकते हैं टी की पावर वन अपान टू, ये जब डिनोमिनेटर वो न्यूमरेटर में जाएगा तो ये हो जाएगा टी की power minus one upon two. अब इंटीग्रेशन के रूल से आप जानते हैं कि पावर में वन प्लस होता है और वही चीज़ डिनोमिनेटर में आ जाता है, तो यहाँ पे वन प्लस हुआ पावर में माइनस वन अपान टू और यहाँ भी हो गया minus one upon two plus one. आइए एज it is फार्मूले में फिट हो गया है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो minus one upon two plus one, one upon two आ गया, नीचे भी ऊपर भी टू से टू कैंसिल हो गया, तो ये टी वन अपान टू को लिखेंगे रूट टी, लेकिन टी की value x square minus one है तो ये हो गया root x square minus one. तो इस तरह से ये आपका आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर सेवन का। अब क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। ये क्वेश्चन भी प्रॉपर फार्मूले में अरेंज नहीं है, तो हम ऊपर लिखा हुआ है डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर, तो एक्स की पावर सिक्स को हम एक्स क्यूब का होल स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ से हम x cube equal to t ले लिया। उसका बेनिफिट ये हुआ कि अगर हम x cube equal to t लेंगे और इसको यदि हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो three x square d x equal to d t आएगा और इसको हम लिखेंगे x square d x equal to d t upon three. इसका बेनिफिट ये हुआ कि एक्स स्क्वायर डी एक्स, ये जो एक्स स्क्वायर डी एक्स है ये वाला पार्ट ये डी टी में कवर हो जाएगा। तो इस तरह से I equal to हो गया वन अपान थ्री। तो यहाँ से एक्स सिक्स को हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो एक्स क्यूब इक्वल टू हम जब टी ले लेंगे तो ये हो जाएगा three x square d x equal to d t. यहाँ से x square d x equal to आ जाएगा one upon three d t. अब देख सकते हैं इसका बेनिफिट ये है कि एक्स स्क्वायर डी एक्स जो है ये एक्स स्क्वायर डी एक्स यहाँ से ये इसमें रिप्लेस हो जाएगा, तो इसको हम लिखेंगे I one upon three d t और वन अपान एक्स की पावर सिक्स को लिख देंगे टी स्क्वायर और ए क्यूब को लिख देंगे हम ए क्यूब का होल स्क्वायर। अब ये फार्मूला बन गया जो कि हमने अभी डिस्कस किया, one upon root x square plus a square का फार्मूला बन गया। इसका इंटीग्रेशन होता है log t plus root t square plus a cube का होल स्क्वायर। टी की वैल्यू पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा one upon three log t की वैल्यू एक्स क्यूब पुट कर दिया और यहाँ टी स्क्वायर की जगह हम लिख देंगे एक्स की power six a six plus c. ये हो गया क्वेश्चन नंबर एट का आंसर।
अब क्वेश्चन नंबर नाइन देख सकते हैं, sec square tan x plus four. तो यहाँ से हम tan x equal to t ले लिया। क्यों ले लिया? क्योंकि यदि हम tan x equal to t ले लेंगे तो इसका जो differentiation sec square d x होगा वो डी टी के साथ यहाँ से आप देख सकते हैं सेट हो जाएगा। तो ये हो गया डी टी और tan square x equal to t, tan x equal to t है तो टेन स्क्वायर एक्स दिया है तो टी स्क्वायर फोर को हमने लिख दिया टू स्क्वायर। अब इसका फिर ये फिर फार्मूले में अरेंज हो गया। तो लॉग ये फार्मूला होता है, आप देख सकते हैं ये फार्मूला है। इसी फार्मूले में पूरे इक्वेशन सेट हो रहे हैं। X square plus a square में log x plus x square plus a square. तो एक्स की जगह यहाँ पे टी की जगह यहाँ टेन एक्स है तो यहाँ टेन एक्स हो गया और root x square plus a square मतलब tan square x plus four हो गया। तो इस तरह से ये आंसर हो गया। फिर क्वेश्चन नंबर टेन है x square plus two x plus two. इसमें हम कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड या अरेंजमेंट मेथड से हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ हम x square two x plus two को वन प्लस वन के फॉर्म में लिख दिया। आप देख सकते हैं कि x square plus two x plus one जो है ये एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है। अब ये हो गया रूट एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस वन। ये फिर से फार्मूला बन गया जो अभी हमने डिस्कस किया इसी फार्मूले की तरह। तो यहाँ से एक्स की जगह कितना आ रहा है एक्स, और ये पूरे का पूरा जो है यहाँ पे चेंज हो रहा है root x square plus a square. इसी को हम वहाँ पे यूज करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर x, x की जगह x प्लस वन है तो ये x प्लस वन हो गया। फिर रूट में पूरा जो क्वेश्चन होता है वही आ जाता है। तो क्वेश्चन में क्या लिखा है, root x square plus two x plus two, तो ये root x square plus two x plus two ये अरेंज हो गया। और प्लस सी हर इंटीग्रेशन के बाद अपन लिखते ही हैं। तो इस तरह से एक्सरसाइज 7.4 के 5 क्वेश्चन हमने एक्सप्लेन किए। आप इसको वॉच करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you very much.